ओम नमो भगवते बासु देवायर प्यारे भक्त गनों आज की वीडियो में आप सभी जानेंगे एट महीने की सुकला पक्सकी निर्जिला एकदसी कभ है 2024 में और इसके साथ ही आप सभी सुनेंगे निर्जिला एकदसी ब्रत से जुड़ी पाच महा पुन्य फल देने वाली क था हिंदी के लेंदर के अनुसार प्रातेक महा दो एकदसी तिथिया आती है और इस तरह साल में कुल 24 एकदसी ब्रत परते हैं प्रातेक एकदसी के अपना एक खास महत्व होता है जेश्ट महा के सुकला पक्च की एकदसी को निर्जिला एकदसी कहा जाता है वही से भीम ए और भीमसेन एकदसी के नाम से भी जाना जाता है पांचान के अनुसार इस साल निरजला एकदसी का वरत 18 जुन को परेगा कहते हैं इस वरत को रखने से जातको साल भर की सभी 24 एकदसियों का फल प्राप्त होता है साथी सभी पापों से मुक्ति मिलती है और अम्रित्तु के ब भीमसेन एकदसी क्यों कहा जाता है तो आईए जानते हैं इसके पीछी की रोचक कहानी की बारे में उससे पहले हम जान लेते हैं एकदसी वरत के तीथी की बारे में एकदसी तीथी की सुरुवात 17 जून 2024 को सुभा 4 बचकर 43 मिनट पर लग जाएगी वहीं एकदसी तीथी समाप 18 जून 2024 को सुभा 6 बचकर 24 मिनट पर समाप थोगी उदाया तीथी होने की कारण निर्जिला एकदसी का ब्रत 18 जून मंगलबार को रखा जाएगा निर्जिला एकदसी ब्रत का पारण 19 जून 2024 बुद्धबार के दिन किया जाएगा अब आईए प्यारे भक्त केनों हम सर्वन करेंगे निर्जिला एकादसी ब्रत की महातमे कथा और उसके बाद जानेंगे निर्जिला एकादसी ब्रत से चुरी दैस महतपूर्ण जानकाली निर्जिला एकादसी ब्रत का था भीमसेन ब्यास जी से कहने लगे हे पितामा भ्राता यूदिस्टिर माता कुंती द्रोपती अर्जुन नकुल और सहदेव आदी सब एकादसी का ब्रत करने को कहते हैं प्रंदु महराज मैं उनसे कहता हूँ कि भाई मैं भगवान की सकती पूजा आदी तो कर सकता हूँ दान भी दे सकता हूँ प्रंदु भोजन के बिना नहीं रह सकता इस पर भ्यास जी कहने लगे कि हे भीमसेन जादी तुम नरक को बुरा और स्वर को अच्छा समझते हो त तो प्रती मास की दोनों एका दस्य को अनमत खाया करो भीम कहने लगे कि हे पिता मा मैं तो पहले ही कह चुका हूँ कि मैं भोख सहन नहीं कर सकता यादी बर्स भर में कोई एकी ब्रत हो तो वह में रख सकता हूँ क्योंकि मेरे पेट में ब्रिक नाम बाली अगनी है सो में भोजन की बीना नहीं रह सकता भोजन करने से वह सांत रहती है इसलिए पूरा उपास तो क्या एक समय भी बीना भोजन की रहना कठीन है आथा आप मुझे कोई ऐसा ब्रत बतलाईए जो बर्स में केवल एक ही बर करना परे और मुझे स्वर्ग की प्राप्ती हो जाए सिरी ब्यास जी कहने लगे कि है पुत्र बरे बरे रिशियों ने बहुत सास्त्र आधी बनाये हैं जिन से बिना धन के थोरे परिश्वम से ही स्वर्ग की प्राप्ती हो सकती है इसी परकार सास्त्रों में दोनों पाक्छों की एकादसी का ब्रत मुक्ती के लिए रखा जाता ब्यास जी के बचन सुनकर भीमसिन नरक में जाने के नाम से है भीत हो गए और कापकर कहने लगे कि अब क्या करूँ मास में दो ब्रत तो मैं नहीं कर सकता हाँ बर्स में एक ब्रत करने का प्रतने अवस्य कर सकता हूँ आता बर्स में एक दिन ब्रत करने से जादी मेरी मुक्ती हो जाए तू ऐसा कोई ब्रत बतलाए जहाँ सुनकर ब्यास्टी कहने लगे कि ब्रीशब और मिठून की सक्रांती की बीच जेश्ट मास के सुकला पक्सकी जो एकादसी आती है उसका नाम नेर्चला है तुम उस एकादसी का ब्रत करो इस एकादसी की ब्रत में असनान और आचमन की सिवा जल बरजित है आचमन में छे मासे से अधिक जल नहीं होना चाहिए आन्याथावा मध पान के सद्रिस हो जाता है इस दिन भोजन नहीं करना चाहिए क्योंकि भोजन करने से ब्रत नश्ठ हो ना करे तो से साड़ी एकादस्यों के ब्रेत का फल प्राप्थ होता है। जहाँ मुझको स्यम भगवान ने बताया है। इस एकादस्य का पुन्य, समस्तिर्थों और दानों से अधिक है। केवल एक दिन मनुष्य निर्जल रहने से पापों से मुक्त हो जाता है। जो मनुष्य निर्जिला एक अदसी का व्रेद करते हैं, उसकी मृत्तु के समय यमदूत आकर नहीं घेरते। बरन भगवान की पार्षत उसे पुश्पक बीमान में बैठा कर स्वर्व को ले जाते हैं। आतहा संसार में सबसे स्रिष्ट निर्जिला एक अदसी का व्रेद है। इसलिए यतने के साथ इस व्रेद को करना चाहिए। इस दिन ओम नमो भगवे देवासु देवाय मंत्र का उचारन करना चाहिए। और गौदान करना चाहिए। इस परकार ब्यास जी के आग्या नुसर भीम सेन ने इस ब्रेद को किया इसलिए इस एक अदसी को भीम सेनी या पांडव एक अदसी भी कहते हैं। निर्जिला एक अदसी ब्रेद करने से पुर्वे भगवान से प्राथना करे कि हे भगवान आज मैं निर्जिला ब्रेद करता हूँ, दूसरे दिन भोजन करूँग मैं इस ब्रत को स्रधा पुर्बग करूंगा आता आपकी किरपा से मेरे सब पाप नैस्ठ हो जाए इस दिन जल से भारा हुआ एक घरा बस्तर से ढखकर स्वर्नसाई दान करना चाहिए जो मनशे इस ब्रत को करते हैं उसको करोर फल सोने के दान का फल मिलता है और जो इस दिन यागादित करते हैं उनका फल तो बर्ननी नहीं किया जा सकता इस एक घरा से ब्रत से मनुष्य विष्णू लोग को प्राप्त होता है जो मनुष्य इस दिन अन्ने खाते हैं वो चांडाल के समान है वे अंत में नरक में जाते हैं जिसने निर्जिला एकादसी का ब्रत किया है वह चाहे ब्रह्मा हत्यारा हो मधबान करता हो चोड़ी की हो या गुरु के साथ देश किया हो मगर इस ब्रत के परभाव से स्वर्ग जाता है हे कुंती पुत्र जो पुरुष या इस्तरी स्राधा पुर्भक इस ब्रत को करते हैं उन्हें आगर लिखित कर्म करने चाहिए प्राथम भागवान का पूजन फिर गौदान ब्रामन को मिश्टान वा दच्छिना देनी चाहिए तथा जल से भरे कलर्स का दान अवस्यक करना चाहिए निर्जिला के दिन अन्य बस्तर उपहन आधी का दान भी करना चाहिए जो मनुश्य भक्ती पुर्भक इस कथा को पढ़ते या सुनते हैं उन्हें निश्चे ही स्वर्ग की प्राप्ती होती है प्रेम से बुलिए लच्मी नारायन की चै तो आईए प्यारे भक्त गनों हम जानते हैं निर्जिला एकदसी ब्रत की दैस महतपुर्ण जानकारी जेश्ट माहा के सुकला पक्ष की एकदसी का नाम निर्जिला है भागवान विश्णु की पूजा और उनके लिए ब्रत करने का पर्व है इस एक ब्रत से साल भर की सभी एकदसीों के बराबर पून्य मिल सकता है दूसरी इस एकदसी को पांधव और भीम सेनी एकदसी कहते है महा भारत के समय भीम ने भी ये ब्रत किया था इस वज़ा से इस एकदसी को ये नाम मिला है तिसरा इस दिन ब्रत उपवास रखने के साथी मौसमी फल जैसे आम मिठाई पंखा, कपरे, जूते, चपल, धन, अनाज का धान जरूर करना चाहिए चौथा घर में पूजा पाठ करने के साथी किसी पौरानिक महत्व बाले मंदिर में भी दर्सन पूजन करना चाहिए बाल कुपाल, भागवन विश्नु और माहा लच्मी का अभिशेक करना चाहिए पाचवा इस दिन सिबलिंग पर थंडा जल चढ़ा कर चंदन का लेब करना चाहिए सिबलिंग का सिंगार बेल पत्र हार फूल से करे निर्जिला एक अदसे का व्रत निर्जल रहकर किया जाता है इस दिन और और पानी का सिवन नहीं करना चाहिए तभी इस व्रत का पूरा फल मिलता है अभी गर्मी की समय में दिन भर भूखे प्यासे रहना मुश्किल है इसी वज़े से ये व्रत तपस्या की तरह है साथवा किसी मंदिर में या किसी अन्य सरवजनिक जगापड प्याव लगवाए या किसी प्याव में मठके का दान करे पंचियों के लिए घर के बाहर अन और जल जरूर रखना चाहिए आठवा जो लोग एकादसी ब्रत करते हैं उन्हें ब्रत उपवास के साथ ही विश्णुजी के मत्रप ओम नमो भगवते बासु देवाई का जब करना चाहिए सुभा साम पूजा करे अगले दिन यानी द्वादसी तिथी को जल्दी उठे पूजा पाठ करे और जवरतमंद लोगों को खाना खिलाए इसके बाधी खुद खाना खाए इस तरह यवरक पूरा होता है महा भारत के समय महरिशी बेद ब्यास ने पांडो को एकादसी ब्रत का महत्मे बताया था इस समय भीम ने ब्यास जी से कहा था कि मैं तो भूखे रही नहीं पाता हूँ तो मुझे एकादसी ब्रत का फल कैसे मिल सकता है ब्यास जी ने भीम को बताया कि निर्जिला एकादसी के ब्रत से साल भर की एकादसियों का पुन्य कमाया जा सकता है इसके बाद भीम ने भी ये ब्रत किया था जो लोग दिन भर भूखे प्यासे नहीं रह सकते उन्हें फल और दूथ का सिवन करना चाहिए एकादसी ब्रत करने वाले लोग एकादसी पर सुभाज जल्दी उठे और अस्नान के बाद घार के मंदिर में पूजा करे पूजा के बाद भगवान विश्णु के सामने ब्रत और पूजा करने का संकल्प जरूरे इसके बाद ब्रत करे अब आईए प्यारे भक्त गनो निर्जिला एकादसी ब्रत को पूर्ण करने वाली कथाओ का सर्वन करते हैं दस्चिन भारत में इस्थित कांची पूरी में चोल वन्सिय राजाओ का राज्य था कत कालीन चोल राजा भगवान विश्णु का बरा भक्त था वा अनंत सयन मंदिर में भगवान विश्णु की पूजा राज्य की अलंग करनों से किया करता था पूर्ति की सिंगारिक पूजा कर उसके मन में जहां एहंकार भी पैदा होता था कि ऐसे दिव्या अलंग करनों से भगवान के सिंगारिक पूजा अन्य कोई नहीं करता एक दिन वह पूजा करके उठा ही था कीतने में उसके नगर का एक दीन हिन ब्रामन विश्नुदास हाथ में तुलसी तथा जल भरा कलस लेकर आया पहले तो उसने भगवान को डंडवत परनाम किया फिर कलस का जल भगवान के चरुनों में उरेल कर तुलसी दल चड़ा दिया राथ में वह ओम नमो भगवते बासु देवाय का मंत्र जबता जाता था राजा खरा यहां सब देख रहा था ब्रामण के जल डालने से राजा दोारा अरवित पूजया समागरीत था शिंगार बह गया और भगवान की चर्नों में रह गया केवल तुलसी दल राजा को बड़ा क्रोध आया कहने लगा अरे दैद्र ब्रामण मैंने भगवान का कैसा शिंगार किया था भगवान की यह मूर्ति कैसी राजगिया सोभा पा रही थे तुने जल चरहा कर सब धो दिया और रख दिया तुलसी की ये जंगली पत्ते ब्रामन राजा की क्रोध भरी बात सुनकर बिंती करते हुए बोला राजन मैं दरिद्र ब्रामन हूँ आप जैसे सिंगारिक पूजा का साधन मेरे पास कहा है आज तो जो कुछ पाता हूँ उसी को भग्ती भाव से भगवान के चरणों में चरह कर प्राभू किर्पा से सुखी हो जाता हूँ अलंकरन दिव्या पुष्वे फाल आदिसी गर्वित होकर पूजा करे या भग्ती भावना से प्राभू की आगे केवल बिनीत होकर हांथ जोर दे इससे भगवान को क्या लेना भगवान को तो भग्ती और भावना चाहिए महराज मुझे छामा करे राजा ने कहा तुझे अपनी भग्ती पर गर्व है तुने कोई देव मंदिर बनवाया है कभी यग दान तब किया है भग्वान को संतुष्ठ करने वाला कोई भी काम तुने कभी किया है ब्रामन ने कहा हे राजन मैं तो अपनी दीन हिन पूजा से इतना संतुष्ठ हो जाता हूं कि लगता है जैसे भगवान संतुष्ठ हो गया जहाँ देव मंदिर आपका बनाया हुआ है मेरी पूजा से आपकी सिंगारिक पूजा खराब होती है तो मैं कल से अपने घर पर ही भगवान का मिट्टी का कोई विग्रह रखकर पूजा कर लिया करूंगा जह कहे कर ब्रामन चलने लगा तो राजा ने कहा अच्छा तो भाक्त ब्रामन मेरी भी बात सुन ले भगवान विश्णू किस पर परसन होकर पहले किसको दर्शन देते हैं इसे सब लोग देखेंगे ब्रामन ने इस चुनावती को जैसे सुना ही नहीं चलते चलते धीरे से बोला भगवान का तो मुझे मेरी हर सास में आभास होता रहता है मैं तो अपने मन में उनका नित्या दर्शन करता रहता हूँ दुसरों से मुझे क्या लेना प्रामन अपनी कुटिया में चला गया राजल राज महल में चला गया प्रामन ने उस मंदिर में जाना छोर दिया अपने घर पर ही विश्नु भगवान का एक छोटा सा बिग्रा ले आया और उसी का भक्ती भाव से पूजन कर कुछ भी रूखा सुखा होता भगवान को भोग लगाने के बाद खूद भोजन करता था यह उसका नित्य का नियम था उधर राजा अपने देव मंदिर में अपनी पूजा बिधी से स्वयम ही परसन होता और अपनी पूजा पर गर्व करता उसने अपनी यग साला में मुगदल को आचरे बना कर एक विसाल राज्यचित यग पारम किया राजा को एक बरा यक कराने का गर्व हो रहा था ब्रामन गन बेद पाठ करते राजा को यह अभिमान होता कि वह यक करा रहा है एक दिन ब्रामन पूजा पाठ करने के बाद भागवान को भोग लगाने को जैसे ही उठा कि सारा का सारा खाना एक मडियल सा भिखाडी खाकर भागया अब क्या करे भगवान को क्या भोग लगाए दुबारा रोसोई बनाए तो देर होगी और संध्या का समय समाथ हो जाएगा भगवान की इच्छा मानकर भगवान को हाथ जोर कर कहा पहे भगवान जब आपके लिए भोग नहीं लगा पाया तो मैं भी भूखा सोंगा ब्रामन ने रात भूखे ही बिता दी दूसरे दिन भी भूख के समय ऐसी ही घट न गटी ब्रामन भगवान को बीना भोग लगाए भूखा ही सो गया उसे आश्चर्जय हुआ की कौन भोग के समय चुपके से आकर रसोई का सारा खाना खा जाता है तीसरे दिन वह साबधान था भोग के समय जैसे ही वह भूखा ब्रामन आया और खाना लेकर भागने लगा कि उसने उसे पकार लिया उसकी दैनिया दसा देखकर कहा दरिदर नार इस परकार चुपके से चोड़ी से खाना क्यूं ले जा रहे हो आओ बैठो भगवान का भोग लगाने के बाद जो कुछ भी रूखा सुखा है बैठकर प्रेम से खाकर अपने भोग मिटाओ अब मैं आपको ऐसे न जाने दूंगा बैठो और प्रेम से भोजन करो मैं मेरे नारेन स्वयम परत्यक्षे भोग शिकार कर रहे हैं जहां कहे कर उसने उस भोखे ब्रामन को आशन पर बैठाया और खाना परोसकर हाथ जोर कर बैठ गया इतने में ही उसे भोखे ब्रामन ने आपना स्वरुप बदला और वह साक्षात बिश्नु की रूप में बिरज परा उसे उठाते हुए भगवान विश्नु ने कहा उठो मेरे प्यारे भग मैं चोल राजा के यहां भी रोज जाता था मकर वहां से मुझ दीन हीन दैद्र को भगा दिया जाता था उस राजसी एहंकारी यक्वे राज पुरुसो दरबाडियो कर्मे कांडी ब्रामनों की पर्थिष्टा है अपने को भक्त कहलाने का दिखावा है वहां से दीन हीन तथा भूखे भागा दिये जाते हैं चोल महराज से कह दो कि भगवान विश्नु मेरे यहां आये हैं आकर दर्शन कर ले मैं तब तक यहीं बैठा रहूंगा ब्रामन गदगद होकर भागा भागा चोल नरेश के पास गया और कहा हे राजन भगवान विश्नु मेरे यहां बैठे हैं चलिए आपको दर्शन देने के लिए बुला रहे हैं यह सुनकर राजा हसा लेकिन महरीशी मुगदल भगवान की यहां माया समझ रहे थे उन्होंने राजा से कहा हे राजन ब्रामन की ब ब्रामन चल कर जब उस जोपरे में आये तो देखा कि भगवान विश्नु भोजन कर रहे थे राजा ने आश्चर्ज से हाथ जोर कर कहा प्रभू मैं आपका दर्शन पाने तथा आपका परसाद ग्रहन करने को कितने दिनों से जब तब पूजा यक कर रहा हूं वल तुम्हारे पूजा आरजना यक तप में राजसी आहिंकार है एक दिखावा है इस ब्रामन की द्रेदरता में बिनम्र भाक्ती है दिखावा नहीं भावना है बिहल प्रेम है मैं तो निरहंकारी भाक्ती तथा भावना का भुका हूं इसलिए यह प्रेम परसाद ग्रहन कर तुम्हारी पूजा आंत मरन की नहीं है दिखावे की है भागवान की यह बात सुनकर राजा को ग्यान हुआ जब तक राजसी ब्याभाव से जुरा रहूंगा यह एंकार बना रहेगा इसलिए राजा ने अपने पुत्र को राज स्वपकर बन प्रस्थी जीवन बिताने त अडम ब्रहिन भक्ती करने किसी आश्रम में चले गए प्रेम से बुलिये विश्नु भगवान की जय लच्मी माता की कहानी एक गाव में एक साहुकार रहता था साहुकार के एक बेटी थी वह हर रोज पीपल सिचने जाती थी पीपल के ब्रिक्ष में से लच्मी जी परकट ह होती थी और चली जाती एक दिन लच्मी जी ने साहुकार की बेटी से कहा तू मेरी सहली बन जा तब लड़की ने कहा कि मैं अपने पीता से पुझ कर कल आऊंगी चाहुकार की बेटी ने घर जाकर अपने पिता को सारी बात कह दी तब उसके पिता जी बोले वह तो लच्मी जी है अपने को और क्या चाहिए तू लच्मी जी की सहली बन जा दूसरे दिन वह लड़की फिर गई तब लच्मी जी पीपल के पेर से निकल कर आई और कहा सहली बन जा तो लर्की ने कहा बन जाओंगी और दोनों सहली बन गई लच्मी जी ने उसको खाने का नवता दिया घर आकर लर्की ने मा बाप को कहा कि मेरी सहली ने मुझे खाने का नवता दिया है तब बाप ने कहा कि सहली के जिमने जायो पर घर को समहल कर जाना तब वह लच्मी जी के यहां जिमने गई तो लच्मी जी ने उसे साल दुसाला ओढ़ने के लिए दिया रुपए दिये सोने की चौकी सोने की थाली में 36 परकार का भोजन करा दिया जिम कर जब वह जाने लगी तो लच्मी जी ने पल्ला पकर लिया और कहा कि मैं भी तेरे घर जिमने आऊंगी तो उसने कहा आ जाईयो वह घर आकर चुपचा बैट गई तब बाप ने पूछा कि बेटी सहली की यहां जिम करा गई और तु उदास क्यों बैठी है तो उसने कहा पिता जी मेरे को लच्मी जी ने इतना दिया और एक परकार की भोजन कराए प्रतु मैं कैसे जिमाऊंगी अपने घर में तो कुछ भी नहीं है तब उसकी पिता ने कहा कि गोपर मीटी से चौका लगा कर घर की सफाई कर ले जारमुख वाला दिया जला कर लच्मी जी का नाम लेकर रसोई में बैठ जाना लरकी सफाई करके लड़ू लेकर बैठ गई उसी समय एक रानी नहा रही थ ईसका नौलक्का हार चील उठा कर ले गई और उसके घर वह नौलकका हार डाल गई और उसका लड़ू ले गई बाद में वह हार को तोर कर बाजार में गई और सामान लाने लगी तो सुनार ने पूछा कि क्या चाहिए तब उसने कहा कि सोने की चौकी सोने का थाल साल दुसाला दे मोहर दे और सामागरी दे 36 परकार का भोजन हो जाए इतना सामान दे सारी चीजे लेकर बहुत तयारी करी और रसोई बनाई तब गनेश जी से कहा कि लच्मी जी को बुलाओ आगे आगे गनेश जी और पीछे पीछे लच्मी जी आई उसने फिर चौकी डाल दी और कहा सहली चौकी पर बैठ जा जब लच्मी जी ने कहा सहली चौकी पर तो राजा रानी की भी नहीं बैठी किसी के भी नहीं बैठी तो उसने कहा कि मेरे यहां तो बैठना पड़ेगा फिल लच्मी जी चौकी पर बैठ गई तब उसने बहुत खातिर की जैसे लच्मी ने करी थी बैसे ही उसने करी लच्मी जी उस पर खूस हो गई घर में खूब रुपया वंग लच्मी हो गई साहुकार की बेटी ने कहा मैं अभी आ रही हूँ तुम यहीं बैठी रहना और वहाँ चली गई लच्मी जी गई नहीं और चौकी पर बैठी रही उसको बहुत दौलत दी लच्मी जी जैसा तुमने साहुकार की बेटी को दिया बैसा सब को देना कहानी सुनते हुकारा भरते अपने सारे परिवार को दियो पीहर में देना ससुरार में देना बेटे पोते को देना हे लच्मी माता, सबका कष्ड़ दूर करना, दर्दरता दूर करना, तब की मोनो कामना पूर्न करना, प्रेम से बुलिये लच्मी माता की जय, जैनेस महराज की जय एक बार एक राज्य में एक राजा रहते थे राजा बहुत ही बुध्यमान और वलसाली थे राजा सदेव अपनी प्रजा का बहुत अच्छे से ध्यान रखते थे प्रजा भी अपने राजा को बहुत पसंद करते थे राजा की दो बेटिया थे राजा अपने दोनों बेटियों से बहुत प्रेम करता था राजा की छोटी बेटी देखने में बहुत सुन्दर और आकरश सकती और राजा की बड़ी बेटी छोटी बेटी की मुकाबले थोरा कम सुन्दर थी राजा की छोटी बेटी 11 माता का पूजन क्या करती थी और सभी लोग राजा की छोटी बेटी से बहुत प्रेम करते थे और बहुत पर्संसा करते थे राजा भी अपनी छोटी बेटी को बरी बेटी से अधिक प्रेम करते थे जिस कारण राजा की बरी बेटी अपनी छोटी बहन से बहुत नफरत करने लगी राजा की दोनों वो बेटिया जब बरी हो गई तब एक परोस राचे में रहने वाला राजकुमार राजा की बड़ी बेटी के लिए रिष्टा लेकर आया लेकिन जैसे ही उस राजकुमार की नजर राजा की छोटी बेटी पर पड़ी तो वहा राजकुमार राजा की छोटी बेटी पर आक्रसक हो गया और उससे पहले नजर में ही प्रेम कर बैठा उस राजकुमार ने राजा की बड़ी बेटी के साथ बिवा करने से मना कर दिया और उसने राजा से कहा कि मैं आपकी छोटी बेटी से बिवा करना चाहता हूं जिसके बाद राजा की बड़ी बेटी यहाँ देखकर अपनी छोटी बेहन से बहुत क्रोधित हो गई और राजा की बड़ी बेटी ने अपनी छोटी बेहन को अपना सबसे बड़ा दुस्मन माल लिया राजा की बड़ी बेटी ने अपनी छोटी बेहन से बदला लेने का नेड़ने लिया जिसके लिए उसने अपनी छोटी बेहन को जान से मारने का प्लान बनाया राजा की बड़ी बेटी ने अपनी छोटी बेहन को मारने के लिए सबसे पहले एक लड़ू में जहर मिला कर अपनी छोटी बेहन को दे दिया और उसको लड़ू खाने के लिए कहा लेकिन लड़ू खाने के बाद भी छोटी बेहन को कुछ नहीं हुआ बड़ी बहन यादे कर बहुत आश्चर्ज में पर गई लेकिन बड़ी बहन ने हार नहीं मानी और उसने जब रात में छोटी बहन अपने कमरे में सो रही थी तब एक मटके में साप रहकर उसे कमरे में छोड़ दिया ताकि छोटी बहन को डस ले और उसका काम तमाम हो जाए लेकिन साब भी छोटी बहन का कुछ नहीं कर पाया जिसके बाद बरी बहन ने अपनी छोटी बहन से कहा कि चलो हम लोग कुए से पानी भर कर लाते हैं जिसके लिए वा छोटी बहन को पानी भरने के बहाने कुए के पास ले गई और उसने अपनी छोटी बहन को कुए में धक्का दे दिया लेकिन इग्यारस माता के किरपा से छोटी बहन को तब भी कुछ नहीं हुआ क्यूंकि हर बात इग्यारस माता उसकी रख्चा कर रही थी और उधर बरे बहन अपने सारे प्रयासों के बाद असफल हो रही थी जिससे वहां बहुत रोधित हो जा रही थी फिर उसने अपने छोटी बहन के पांच जाकर उससे खूद पूछा कि मेरी छोटी बहन तुमको पता है अगुवान ने साप्ती मित्तु एक निश्चित समय पर लिख्य हुई है और कैसे तुम्हारे मित्तु होगी क्या यहां तुम जानती हो तब छोटी बहन ने अपनी बरी बहन को बताया कि हां मैं जानती हूँ मेरी मृत्तु कैसे होगी छोटी बहन से ज्या सुनकर बरी बहन मनीमन बहुत प्रसन होने लगी और उसने अपनी छोटी बहन से कहा कि तो मुझे अपनी मृत्तु की राज बताओ चोटी बहन ने अपनी बड़ी बहन से कहा कि मेरी मृत्तु तो एक तोते में है जो तोते की गले में एक हार है उसे में मेरा प्राण छुपा हुआ है कोई भी व्याक्तिक तोते को मार कर वा हार अपनी गले में पहनेगा तुम्हें मुर्शी थो जाओंगी और जैसे ही उस हार को अपनी गले से उतारेगा तुम्हें वापस जी भी थो जाओंगी अपनी छोटी बेहन की मृत्तु का राज जानकर बरी बेहन बहुत खुश हो गई और वहाँ अपने छोटी बेहन को मारने के लिए उसके पालदू तोती को ढूनना शुरू कर दिया और छोटी बेहन को इस बात का आभाज तक ना हुआ कि कोई उसकी जान लेना चाहता है जिसके लिए वहाँ अपने पिताजी के पास गई और उसने अपने पिताजी से कहा कि पिताजी मेरी मृत्तू के बाद आप मुझे जलाएगा मत बल्कि आप मुझे अपनी पुरानी हविली में एक पलंग में लेटा कर छोड़ दिजेगा अपनी छोटी लर्की की जहाँ बात सुनकर राजा बहुत अश्चर्जे में पर गया उसने अपनी बेटी से पूछा बेटी तुम यहां क्या कह रही हो तब राजा की छोटी बेटी ने बताया पिताजी समय किसी के लिए नहीं रुकता है कब क्या हो जाए किसी को कुछ पता नहीं है और फिर राजा ने अपनी छोटी बेटी से कहा कि तुम ऐसी बाते क्यों कर रही हो दो तिन दिन में तुमारा बिवा है लेकिन छोटी बेटी ने अपने पिताजी को ऐसा करने पर मजबूर कर दिया और उसने बचल ले लिया राजा ने भी अपनी छोटी बेटी की बात सीकार कर ली और दो दिन दिनों के बात जब साधी का समय आया तब राजकुमार बारात लेकर राजा के घर आया और राजकुमार और राजा की छोटी बेटी का बिवा सुरू हो गया जैसे ही राजा की छोटी बेटी राजकुमार के साथ फेरे लेना सुरू करती है तो उसकी बरी बहन अपनी छोटी बहन के कमरे में जाकर उसके तोते को पकड़ लेती है और उसको जान से मार देती है तोते की गले में जो हार था उसको अपने गले में धारन कर लेती है जैसे ही बड़ी बेहन उस हार को अपने गले में धारन करती है उधर छोटी बेहन सारे तीन ही फेरे ले पाती है और वहाँ फिर बेहोस होकर गिर जाती है जिसके बाद राजा ने भड़े-बड़े हक्यमों को बुलवाया और अपनी छोटी बेटी का इलाज करने के लिए कहा राजा की बात सुनकर बैद ने छोटी बेटी को जब चेक किया राजा को बताया कि आपकी छोटी बेटी ना तो जीवित है और ना मड़ी हुई है जहां मैं ऐसी पहली बार देख रहा हूँ राजा ने बैद और हकिम को ये बात बाहर बताने से मना कर दिया कि अगर तुमने यह बात किसी को बाहर बताई तो मैं तुम्हें फासी दे दूँगा राजा ने ऐसे दोनों को धमकाया राजा ने अपनी छोटी बेटी को पुराने महल में जाकर एक पलंग में लेटा दिया और वहाँ पर कुछ सैनी को तैनात कर दिया वापस अपने महल पर आ गया राजा की बरी बेटी अपनी पिताजी के पास आई और कहने लगी पिताजी अगर यह साधी संपन नहीं हुई तो आपकी इज़त का क्या होगा आपका है तुम्हें आपकी इज़त बचाने के लिए राजकुमार से साधी करने के लिए तयार हो जिसके बाद राजा ने अपनी बरी बेटी की बात मान ली और राजा ने बरी बेटी को छोटी बेटी की कप्रे पहना कर मंड़ा पर भेज दिया लेकिन राजकुमार जान गया कि यहां राजा की छोटी बेटी नहीं बलकि बरी बेटी है लेकिन जग राजकुमार ने साधिक करने से मना किया तो सभी लोग ने राजकुमार को बिवस करके राजा की बड़ी बेटी से बचोवी फेरे संपन करा दिये और रुबा करवा दिया जिसके बाद राजकुमार राजा की बड़ी बेटी को अपने महल ले गया राजकुमार राजा की भरी बेटी से ना तो बात करता था नहीं उसको पसंद करता था और नहीं उसके आसपास भटकता था और राजकुमार ने यहां फैसला लिया था कि वहां आपने प्रेमिका को ढून कर रहेगा और यहां जान कर रहेगा कि उसके साथ क्या हुआ है एक दिन राजकुमार अपने घोरे पर सवार होकर राजा के पुराने महल के पास पहुँच गया जहां पर उसने कुछ सैनिको को देखा महल के पास पहुँच कर राजकुमार ने जब महल को ध्यान से देखा तो वहाँ समझ गया कि यह तो हमारे ससूर जी का महल है तब राजकुमार ने साइनिकों से पूछा तुम लोग यहां क्या कर रहे हो और इस महल के अंदर उस पलंग में कौन लेटा हुआ है जिसके बाद साइनिकों ने बताया कि यहां पर राजा की छोटी बेटी लेटी हुई है यहां सुनकर राजकुमार बहुत परसन हुआ और चिंतित भी हुआ तुरांट अपनी प्रेमिका के पास पहुँच गया और उसकी सेवा करने लगा जैसे ही राजा की छोटी बेटी उठकर खड़ी हो गई राजकुमार ज्या देकर बहुत खुश हुआ और उसने अपनी प्रेमिका से पूछा कि तुम यहां क्या कर रही हो तु मेरे साथ मेरे घर चलो राजा की छोटी बेटी ने राजकुमार को साड़ी बाते बता दी कि मेरी जान एक तोते में बसी थी और मैंने यह सक सिर्फ अपनी बड़ी बेहन को बताया था और मुझे पता है कि उसने ही मुझे मारने का प्रयास किया है उसके पास एक हार है जिसको वहाँ सुबा पहन लेती है और रात को उतार देती है जब तक वहाँ हार को पहने रहती है तब तक मैं मुर्चित रहती हूँ और जैसे ही वहाँ हार को उतार देती है तो मैं जीवित हो जाती हूँ और जब तक मेरी बेहन के पास वहां हार है तब तक मैं ऐसे ही जीवित और मुर्चित होती रहूंगी अगर मेरी बड़ी बेहन के पास जो हार वो मेरी हाथ लग जाए तो मैं हमेशा के लिए जीवित हो जाऊंगी राजकुमार यहाँ बात सुनकर राजा की छोटी बेटी की पास रहने का निर्नाई ले लिया और उसने अपनी बचे हुए सारे फेरे उस पलंग में लेटी राजकुमारी की छोटी बेटी के साथ ले लिये और अपना बिबा को पूर्ण कर लिया और वहीं पर रहने लगा देखते ही देखते कुछ समय में राजा की छोटी बेटी और राजकुमार की पतनी पेट से हो गई एक दिन राजकुमार को किसी काम से बाहर जाना परा तब चोटी बेहन के पेट में बहुत देज दर्द होने लगा जिसके बाद उसने 11 समाता का ध्यान किया जिसके बाद वहां पर 11 समाता परकट हुई और उन्होंने अपनी भक्तों के दर्द को दूर किया और एक पुत्र की प्राप्ति और वही पर अचानक से राजकुमार भी आ गया, or उसने तुरंथ माता को परनाम किया, और इज्ज्यार्श माता ने राजकुमार से कहा, जैब तुम्हारा बेडा पाच बर्सका हो जाए, तो तुम अपनी पत्नी के हार आकर इसके गले में डाल देना, देखते देखते राजकुमार और राजा की छोटी बेटी का पुत्र पांच वर्सका हो जाता है तो राजकुमार अपने बेटे से कहता है कि बेटा मैं कुछ काम से बाहर जा रहा हूँ तुम अपनी माता का ध्यान रखना और वहाँ वहाँ से चला जाता है पुमार को बाहर निकलता देख बड़ी बेहन के सैनिक देख लेते हैं और वहाँ बड़ी बेहन को जाकर साड़ी बाते बता देते हैं जिसके बड़ी बेहन अपनी छोटी बेहन के पुत्र को वहां से उठवा लेती है और उसको मरवा देती है चोटी बेटी की पुत्र के दो टुकरे करवा देती है पहला टुकरा चक्की के बाज चुपा देती है और दूसरा टुकरा अपनी पलंक नीचे रख देती है 11 ग्यारस माता बरी बेहन की सारी कर्दुत अपनी आँखों से देख रही थी उनसे रहा नहीं गया वहाँ एक विकारी का रूप लेकर बरी बहन के पास चली आती है जिसके बाद वहाँ पर विक्षा मांगने लगती है बरी बहन अपने नौकरों से कहती है कि जाकर विक्षा दे दो लेकिन जैसे ही नौकरी ग्यरस माता को विक्षा देने के लिए आते हैं तो माता उन्हें मना कर देती है और कहती है कि मैं तुम्हारे महराने से ही भिछा लोंगी जाकर कह दो इसके बाद बड़ी बहन श्रयम ही भिछा देने के लिए माता के पास आती है तब माता एक बिल्ली का रूप लेकर उसके कमरे में चली जाती है और वहाँ पर छोटी बेटे के पूत्र के टुकड़े को जोर देती है और उसे जिवित कर देती है उसे वहाँ से ले जाती है राजकुमार अपने बेटे को लेकर अपनी पत्नी के पास जाता है और उसे कहता है कि तुम इसका ध्यान रखना अगर तुम इस बच्चे का अच् इसके बाद राजकुमार का लगण अपने मम्मी के पास जाता है और कहता है कि मम्मी मुझे तुम्हारा हार चाहिए जो तुमने गले में पहन रखा है। यहां सुनकर पहले तो बड़ी बहन बहुत क्रोधित होती है पर उसको यह याद आता है कि राजकुमार ने कहा था कि अगर मैं इस बच्चे का ध्यान रखो तो वह मुझसे बात करेंगे इसके कारण हुआ हार को उस बच्चे को दे देती है और वहा तुरन हार ले जाकर अपने पिताजी को दे देता है और तभी राजकुमार अपने बेड़े को लेकर वहां से जाने लगता है और अपनी पत्नी से कहता है कि तुम हमारे लिए खाना बना कर रखना मैं सामको आकर तुम्हारे साथ खाऊंगा और वह अपने बेटे को लेकर वहाँ से चला जाता है जिसके बाद वह राजा के पास जाता है और उनको साड़ी बाते बता देता है राजा अपनी बड़ी बेटी की यह कर्दूत सुनकर बहुत क्रोधित होते हैं और अपनी परवरिस पर ही दोस् और राजकुमार को अपनी छोटी बेटी के साथ रहने के लिए आदेश देते हैं ग्यारस माता के किरपा से राजा की छोटी बेटी राजकुमार के साथ सुखी जीवन हुयातित करने लगी और हर ग्यारस को ग्यारस माता का व्रत करने लगे प्रेम्स बोलिये हिग्यारस माता की जय जापती महारिशी कस्यप की कई पत्निया थे उन में से एक का नाम था दनू दनू की संतान दानो कहलाए उसी दनू के बरे पुत्रक नाम दंब था दंब बहुत ही सदाचारी और धार्मिक परवितिक था अने दानो की भाती उसमें ना तो इस्या ही थी और ना ही देवताओ से देश भावना वहाँ विश्णू का भाक्त था और उन्ही की आराधना किया करता था लेकिन उसे एक ही चिन्ता सताती रहती थी कि उसकी कोई पूत्र ना था आचारे सुक्र ने उसे स्रीक क्रिश्ण मंत्र की दिख्षा दे दम्भ ने दिख्षा पाकर पुस्कर में महान अनुष्ठान किया अनुष्ठान सफल हुआ उसके अनुष्ठान से परसन होकर भागवन विश्णू परकाठ होकर बोले बज मैं तुम्हारे अनुष्ठान से परसन हूँ पर मांगो दम्भ बोला भगवन यादि आप मेरी तपस्या से परसन है तो मुझे ऐसा पुत्र दे जो आपका भाक्त हो और तीलो की जय हो उसे देवता भी यूद में ना जित सके भागवन विश्णू ने तथास्तु कहा और अंतरध्यान हो गए और दम्भ परसंचित अपने घर लोटाया गोलोक में स्री राधा ने स्री कृष्ण पार्षद स्री दामा को असूर होने का स्राप दिया था स्राप मिलने पर वही दम्भ की पतनी की गर्भ में आया जन्म होने के पश्चात दम्भ ने अपने उस पूत्र का नाम संखचूर रखा जब वहा कुछ बरा हुआ तो दम्भ ने उसे मूनी जैगी सिश्य की देख रेख में रख दिया मूनी जैगी सिश्य ने उसे शिख्चा दिख्चा दी अपनी कुमार अवस्था में ही संखचूर पुष्कर में पहुँचा और उस महान धार्मिक तब अस्थली में ध्यान मगन रहकर बरसो तक ब्रह्मा जी की तपस्या करता रहा उसकी घोर तपस्या से परसन होकर ब्रह्मा जी परकट होकर बोले बद्स मैं तुम्हारी तपस्या से परसन हूँ बर मांगो पिता मा मुझे ऐसा बर्दान दिजिए कि मुझे देवता प्राजित ना कर सके संक्चूर ने कहा ब्रह्मा जी ने उसे ऐसा ही ब्रदान दिया और स्रीक्रिष्ण कवच प्रदान करते हुए उसे आदेश दिया संक्चूर तुम बद्री का आश्रम चले जाओ वहां तुम्हारा भागे का सितारा उदय होने की पर्दिक्चा कर रहा है आदेश मानकर संक्चूर बद्री का आश्रम पहुँचा वहां महराज धर में धवाज की पुत्री तुलसी भी तपस्या कर रही थी दोनों का आपस में पड़ी चैह हुआ और ब्रह्मा जी की इच्छा उंसार दोनों का विबा हो गया अपनी पतनी को लेकर संक्चुर पुना देत्य पूरी लोड़ गया सुक्रचारे ने उसे दानों का आधी पती बना दिया सिंहासन पर बैशते ही उसने अपना समराजय बढ़ाने के लिए देव लोग पर चड़ाई कर दे ब्रह्मा जी के बरदान के कारण वह अजय हो चुका था देवताओं को उसे हराने में कोई कठिना ही नहीं हुई उसने अमरावती पर कब्जा जमा लिया इंद्र अमरावती छोर कर भार निकले देवताओं उसके डर से कंदराओं में जा चुपे संखचूर तीनों लोगों का सासक हो गया और सब लोग पालों का कारे भी उसने संभाल लिया उसने अपनी परजा की भलाई के लिए अनेक कारे किये परजा उससे बहुत परसं थी सर्वत्र सुक और सांती थी क्यूंकि संखचूर स्वयम भी कृष्ण भगवान का भग्त था आता उसकी परजा भी भगवान कृष्ण पर पूरी आस्था रखने लगी उसके राजे से अधर्म का नास हो गया परजा इंद्र और देवताओ को भूलने लगी इससे देवताओ को बहुत छोब हुआ इंद्र पितामा ब्रह्मा के पास पहुँच कर बोले आता महा आपने संखचूर को अभ़य होने का बरदान देकर उसे निरंकूस बना दिया है वह अमरावती पर कबजा जमाए बैठा है देवताओ डर डर की ठोकडे खा रहे हैं हमें बताए हम क्या करे पितामा बोले सूरेंद्र संखचूर धार्मिक और रीती से अपना सासन चला रहा है प्रजा उससे परसन है उसके राजे में प्रजा सुखी और संपन है हमें उससे कोई सिकायत नहीं है इंद्र बोले यह सब तो ठीक है पितामा लेकिन क्या हम यूही भटकते रहे आखिर अमरावती है तो देवताओ की ही पितामा बोले अबस्य है किन्दु संख चूर ने तुम्हें युद में प्राजित करके उसे प्राप किया है उसने तुम्हारी प्रजा को भी कोई कष्ट नहीं पहुचाया है सिर्फ सिंगासनों का ही फिर बदल हुआ है ना इंद्र बोला लेकिन पितामा हम आपकी संताने हैं क्या आप चाहेंगे कि आपकी संताने युँ ही दर बदर भटकती रहे कुछ उपाय कीजिए पितामा पितामा बोले मैं इसमें कुछ नहीं कर सकता देविंद्र जब तक संख चूर के भाग्य में आमरावतिक एस्वर्य भोगना है वह भोग्य गाही तुम भग्वान विष्णू की पास चले जाओ वे अवस्य ही कोई उपाय तुमें सुझा देंगे वहां से निराशोकर इंद्र विष्णू भग्वान की पास पहुँचे और उनकी इस्तूति करने लगे और बोले भग्वान देवता इस समय भारी संकट में है ब्रामा जी ने अपनी असमर्था जाहिर करके मुझे आपके पास भेज दिया है कुछ की जी प्रभू अन्यथा संपुर्ण देव जाती ही नश्ठ हो जाएगी विष्णू भग्वान बोले पितामा का कहना ठीक है मैं भी आकारण संकचूर के सम्मंधों में हस्त छेप करना पसंद नहीं करता उसकी सारी प्रजा कृष्ण भग्थ है और कृष्ण मेरा ही प्रती स्वरूप है मैं अपने भग्थ पर कष्ट होते नहीं देख सकता लेकिन निरास होने की आवसकता नहीं सुर्राज तुम भग्वान सीब के पास चले जाओ और उनी से कोई उपाए पुछो वे अवसे तुम्हारे कष्ट का निवारन कर देंगे विश्णू भग्वान की बात सुनकर इंद्र निरास भाव से बैकोंट से निकलाए आंते में वहाँ भग्वान सीब के पास कैलास परवत ना जाकर सीब लोग पहुँचे और भग्वान सीब की इस्तूती करके अपने आने का पडियोजन बताया भग्वान सीब ने उसकी बात सुनी और उसे आउसस्त किया धैरे रखो सुर्राज तुम्हारा सिंघासन तुम्हे अवस्य प्राप्त होगा मैं गंधरवे राज चित्ररथ को अभी दूत बना कर संखचूर के पास रवाना करता हूं सीब के आदेश अनुसार गंधरवे राज चित्र रथ संख चूर के राजधानी पहुंचा उस समय संख चूर अपने सिंघासन पर विराजमान था चित्र रथ ने उसका अभी बादन करने के पश्चात अपने आने का कारण बताया दैत्य राज मैं गंधर्वे राज चित्र रथ हूँ और भगवान शीब का एक संदेश लेकर आपके पास आया हूँ यहाँ सुनकर संख चूर के चहरे पर आज चरजे जलक आया शीब के दूद को सामने पाकरवा सिंघासन से उठकर बोला मेरा अहो भाग्य है कि भगवान सीब ने मुझे किसी योग समझा आग संदेश सुनाए क्या संदेश भेजा है भगवान रूत्र ने गंधर्वे राज बोला दैत्य राज भगवान सीब ता संदेश है कि तुम देवताव का राज ये उन्हें वापस लोटा दो और उनके अधिकार उन्हें देदो भगवान सीब ने देवो को अभय होने का बचन दिया है संदेश भगवान सीब से मेरा परनाम कहना और उनसे कह देना कि संदेश के रिदे में आप के लिए बहुत ही ज्यादा स्रधा है प्रान्तु यादी उन्होंने इंद्र के बहुकावे में आकर मुझे डंडिट करने का निश्य किया है तो मैं उनकी बात नहीं मानूगा और उनसे भी यूद करने के लिए तयार हो जाओंगा प्रालत वापस लोटा और उसने भगवन संकर को संखचुर का उत्तर सुनाया या सुनकर सिफ क्रोधित हो गये और अपने गनों को यूद का आदेश दे दिया उधर संखचुर ने अपने पुत्र का अभिशेक कर उसे दानव धिपाती बना दिया और अपनी पतनी से बोला मैंने युद शिकार कर लिया है देवी इस्वर करे युद में हमारी बिजाए हो अब मुझे अनिमती दो मेरी सेनाय तयार है संखचुर अपनी सेनाव लेकर युद भूमी में जा पहुँचा दोनों सेनाव गुम तत्र परवत के समेब एक दूसरे के आमने सामने आखरी हुई भगवन सीब ने संखचुर के पास एक बार फिर संदेश भेजा की वह नादानी ना करे और युद से दूर रहकर उनकी बात माल ले किंदू संखचुर न माना और दोनों सेनाव में घन घोर युद छिद गया भगवन सीब और संखचुर आमने सामने डट गये दोनों में अनेक अस्त्र सस्त्रों से युद होने लगा फिर भगवन सिब ने जैसे ही संख चूर का बध करने के लिए त्रिसुल उठाया तो आकस बानी हुई देवादी देव आप परलेंकर है सर्व समर्थ है किन्तु आपको मरियादा की रक्षा करनी चाहिए सुरूती की मरियादा को नश्ट ना करे जब तक संख चूर की पास हरी का कवच है और जब तक उसकी पति व्रता पतनी मौजूद है तब तक उस पर बुढ़ापा नहीं आ सकता और नाहीं उसकी मृत्तू हो सकती है आकास बानी की खतम होते ही शीप का त्रिसूल अपने आप रुग गया तभी भगवान विश्णू परकट हुए शीप से बोले भगवान आपने तो मुझे बरे धर्म संकट में डाल दिया है आप ही ने तो इंद्र को मेरे पास भेजा और जब मैंने उसे अभई करने के लि अब समाप्त होने ही बाला है भगवान आप इसे असूर योनी से मुक्त करके गोलोक भेजना पड़ेगा यह क्रिश्ण भक्त है और क्रिश्ण मेरा ही प्रती स्वरूप है अथा इसे वापस गोलोक भेजना होगा फिर विश्णू ने एक ब्रामन को भेश धारं किया और सं संखचूर बोला मांगो प्रिपबर जो भी मेरे पास है उसे दे देने में मुझे किंचित भी बिलम नहीं लगेगा तेरा सीर भी मांगो गे तुवा भी देने से मैं इनकार नहीं करूंगा आप आदेश तो दो आमन भेश धारी विश्णू बोले दैते राल मुझे आपका सीर नहीं आपका कवच चाहिए बोले देंगे अपना कवच संखचूर ने अपना कवच उतार कर ब्रामन भेश धारी विश्णू को स्वप्त हुए कहा अवस्य जादी भगवान कृष्ण की ऐसे ही इच्चा है तो ऐसा ही होगा आप कवच ले जाए ब्रामन भेश धारी व पिर उन्होंने संखचूर का भेश धारन किया और राज महल में जाकर संखचूर की पतनी तूलसी के पास पहुँचे तूलसी न उन्हें अपना पती ही समझा और उनका स्वागत किया उस रात विश्णू संखचूर के महल में ही ठहरे अचाना की पती ब्रता तूलसी को धो कैसे हुआ अन्य था अपने पतिव्रत तेज से अभिभास्म कर दी हूं विश्णु अपने बास्तिविक रूप में परकट हो गये उन्होंने तुलसी को समझाते हुए कहा सुनो तुम्हारे पति का समय पूरा हुआ एक स्राप के कारण ही उसे असुर योनी में आना परा था तुम्हें कलूशित करना परा तुलसी रोते हुए बोली यह आपने अच्छा नहीं किया भगवान यू मेरे साथ छल करके मेरा अस्तित्व अनस्ट किया मैं सराप देती हूं कि आज से आपको भी पत्थर बन जाना परेगा आप में दया मंता नहीं है आप पत्थर है बोले और मैं भी तुम्हें बर देता हूं तुलसी कि मेरे पत्थर बन जाने पर तुम्हें भी मेरे पासिया स्थान मिलेगा भविस्या में लोग तुलसी और सालिग्राम की पूजा करेंगे तुलसी के बगर सालिग्राम की पूजा अधूरी रहेगी उसके बाद विश्ण में पुना युद्ध आरम हो गया किंदू तुलसी की पतिवरत धर्म नर्ष्ट हो जाने से संख चूर की सक्ति घट गई थी आता सीव ने अपना त्रिसुल उसकी और फेका तो वह सीधा संख चूर की हृदय अस्थल को बेध गया आता बारन में हाजारो बिजलिया एक साथ कौद गई चारो दिसाई काप उठी और देखते ही देखते संख चूर धर्ती पर जा गिरा गिरते ही उसके प्रान पेकरू उड़ गए स्राप से मुक्ती मिलते ही स्रीदामा गोलोग जा पहुँचा उसकी भस में से एक संख परकट हुआ जो कालांतर में भगवान सीब के हाथों की सोभा बना तो ताओने सीब की जय जय कार की और इंद्र को अपना सिंगासन पुना प्राथ हो गे एम से बुलिए हर हर महादेप माता पारवते की जय लच्मी नाराइन की जय तुलसी माता की जय सालिक राम भगवान की जय लापसी तपसी की क्या था एक लापसी था एक तपसी था तपसी हमेशा भगवान की तपस्या में लीन रहता था लबसी रोजाना सवा सेर की लबसी बना कर भगवान का भोग लगा कर जीम लेता था एक दिन दोनों लगने लगे लबसी बोला मैं रोज भगवान की तपस्या करता हूं इसलिए मैं बड़ा हूं लपसी बोला कि मैं रोज भगवान को सवासे लपसी का भोग लगाता हूं इसलिए मैं बड़ा हूँ नाराची वहां से गुजा रहे थे दोनों को लड़ता देखकर उनसे पूछा कि क्यूं तुम लड़ रहे हो लपसी ने खुद को बड़ा होने का कारण बताया और तपसी ने अपना कारण बताया नाराची बोले तुम्हारा फैसला मैं कर दूँगा दूसरे दिन लपसी और तपसी नहा कर अपनी रोज की भगती करने आए तो नाराची ने चुपकर सवा करोड की एक-एक अंगुठी उन दोनों के आगे रख दी तपसी की नजार जब अंगुठी पर पड़ी तो उसने चुपचाप अंगुठी उठा कर अपने नीचे दवा दी लपसी की नचर अंगुठी पर पड़ी लेकिन उसने ध्यान नहीं दिया भगवान को भोग लगा कर लपसी खाने लगा नारजी सामने आये तो दोनों ने पूछा कि कौन बरा तो नारजी ने तपसी को खरा होने को कहा वो खरा हुआ तो उसके नीचे दबी अंगुठी दिखाए पड़ी नारजी ने तपसी से कहा तपस्या करने के बाद भी तुम्हारी चोड़ी करने की आदत नहीं गई इसलिए लपसी बरा है और तुम्हारी तपस्या का कोई भी भल नहीं मिलेगा तपसी सरमेंदा होकर माफी मागने लगा उसने नारजी से पूछा मुझे मेरी तपस्या का फल कैसे मिलेगा नारजी ने कहा यादी कोई गाय और कुत्ते की रोटी नहीं बनाएगा तो फल तुझे मिलेगा यादी कोई ब्रामन को भोजन करवाकर दच्छिना नहीं देगा तो फल तुझे मिलेगा यादी कोई सारी के साथ बलावजी नहीं देगा तो फल तुझे मिलेगा यादी कोई दिये से दिया चलाएगा तो फल तुझे मिलेगा यादी कोई सारी कहानी सुने सुनी और कहीं जाती है प्रेयों से बुली लच्मी नारायन की चैए